दोस्तो फॉर्मर पाकिस्तानी प्लेयर एमा शेजाद ने रोही शर्मा को ट्रोल किया है। उनका कहना है कि न्यूजिलेंड ने भारत आकर उनकी ऐसी दुलाई की है जैसे मानो बच्चों की पिटाई की जाती है। उनने टीम इंडिया का मजाग बना दिया है। लोग आप कह रहे हैं कि कागस के शेर घर में धेर हो गए। आगे उनने कहा कि जब इंडियन टीम 46 पर आल आउट हो गई थी तब रोही शर्मा का कहना था कि एक दिन सब का बुरा दिन होता है। और ये बात हम सबने मानी भी लेकिन जिस तरह से उन्होंने दूसरे टेस्स मैच में क्रिकेट खेला उसको देखके लगा कि अब वो जीतना ही नहीं चाते हैं। रोही शर्मा कहते हैं कि वो फिजूल की बातों पर ध्यान नहीं देते बस क्रिकेट खेलने पर फोकस करते हैं लेकिन पिछले दो टेस्स मैचों में उनके बोलने और करने में फर्क दिखाएं। ये दो मैच इंडेन टीम इस तरह से खेली जैसे स्कूल के बच्चे खेल रहे हों।